नमस्कार दोस्तों, मैं आरजे वर्षा अग्रवाल। आज एक आर्टिकल पढ़ने जा रही हूँ जिसे लिखा है मेरी निहारिका की संपादक विजया डालमिया जी ने। Kahan gaya bachpan dhundho use। ये आर्टिकल मुझे बहुत ही अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इसे साझा करूँ। इसमें कपड़े का बस्ता, मास्टर जी का डंडा, अमिया की खुशबू, बेर और इमली का खट्टापन, घर के दरवाजों पर खुशबू बिखेरते खस के पर्दे, सौंधी सौंधी सुराही की खुशबू वाला पानी, पेट को तरावट देते हुए बेल का शरबत, छत पर सोते हुए तारों को गिनना, कहाँ है? कहाँ है वह बचपन जो इन चीजों को जीते हुए बड़ा होता था? खरीद कर आम, जाम और बेर खाने में वह मजा कहाँ जो उछल कर पत्थर मारकर बेर और आम तोड़कर खाने में आता था। क्लासरूम की डेस्क के भीतर बेर छुपा कर रखना, टीचर की नजर से बचाकर चुपके से मुँह में डाल लेना, वह मजा शब्दों में बिल्कुल नहीं बताया जा सकता। आज हम कितने भी रईस क्यों ना हो जाएँ, बीते दिन नहीं खरीद सकते। वह भी क्या दिन थे जब कोई पूछता स्कूल कितनी दूर है, और हम कहते थे बस कोस भर दूर। कोस भर अर्थात दो मील यानी तीन किलोमीटर। हम उछलते कूदते कपड़ों का स्कूल बैग लटका कर स्कूल पहुँच जाते थे। किसी किसी के पास एल्यूमिनियम या स्टील की पेटी होती थी यानी बक्सा, जिसे हाथों में थाम कर वह बड़ी ही शान से चल रहा होता था। आज बदलते दौर में बैग पीठ पर किसी बोझ की तरह लटका कर चलते हैं बेचारे। यही फर्क है तब और अब की सोच में। तब बच्चों ने स्कूल बैग को अपना दोस्त मानकर हमराज बनाया। दोपहर का टिफिन सबके साथ मिलकर खाने का जो मजा था, यह वही जान सकते हैं जो सालों तक टिफिन में आलू की सूखी सब्जी, अचार और पराठे खाते रहे हैं। आज बच्चों को अलग-अलग वैरायटी के खाने देने के बाद भी वे खुश क्यों नहीं होते। किसी का घर पास होने पर दौड़ते हांफते हुए घर पहुंचना और खाना खाकर फिर स्कूल आ जाना, यह आज शायद संभव नहीं, क्योंकि आज बच्चों की स्कूल आउटफिट रीच हो गए हैं, शाम के आउट ऑफ द रीच हो गए हैं। शाम के समय स्कूल से आते ही दोस्तों के साथ इकट्ठे होकर दिन भर की बातें शेयर करना और गेम खेलना इसी में बीत जाता था, क्योंकि तब कहाँ था टीवी और मोबाइल का टाइम।
तब हर बच्चा अपने आप में एक न्यूज़ चैनल होता था। सबका अपना अपना स्पेशल नेटवर्क होता था और जो हर वक्त मस्ती और प्यार से रिचार्ज रहता था। वह दिन कितने खूबसूरत थे, कितने अच्छे और कितने सच्चे थे। जब होमवर्क पूरा नहीं होने पर मास्टर जी का डंडा दिखाई देता था। आज किसी बच्चे को जरा सा बोल देने पर यह एक सनसनीखेज खबर बन जाती है। किसी भी मूर्ति को आकार देने के लिए मूर्तिकार उस पर अपनी तरह से प्रयोग करता था। यदि उसे रोक दिया जाए तो वह सही आकार कैसे दे पाएगा? आग में तपकर ही सोना कुंदन बनता है। वक्त की धूप में हर वक्त छतरी लेकर चलने वाला किसी भी मौसम का सही तरीके से मज़ा नहीं ले पाता। ज़रूरी है बचपन से ही बच्चों को इतना मज़बूत बनाए कि समय की धूप में झुलसने की बजाय वे उससे ऊर्जा लेकर निखर जाए।